क्या Digital Marketing सीखने के लिए एक Website या एक बेसिक ब्लॉग का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है? क्या इसके बिना Digital Marketing नहीं सीखी जा सकती? आज के इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ को काफ़ी बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे। अब ये वाला क्वेश्चन मेरे दिमाग में क्यों आया या इसके ऊपर मैं आज वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि अभी रिसेंटली ना बहुत सारे इंटरव्यूज हम लोगों ने लिए हैं हमारी जो एजेंसी है यूटी डिजिटल मीडिया उसके लिए। और साथ ही साथ अक्सर ऐसा होता है कि मेरे बहुत सारे इष्ट मित्रों की एजेंसीज हैं, तो उनमें भी जब रिक्रूटमेंट्स होते हैं, जब भी इंटरव्यूज़ होते हैं, तो कई बार मैं भी उनके पैनल में बैठता हूँ इंटरव्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक जो प्रॉब्लम है वो अक्सर हमारे सामने आती है कि बहुत सारे फ्रेशर्स जो इंटरव्यू देते हैं वो किसी ना किसी इंस्टीट्यूट से सर्टिफाइड Digital Marketing का कोर्स करके आते हैं और फिर इंटरव्यू में बैठते हैं। जब हम उनसे पूछते हैं कि भाई आपने अपनी सीवी के अंदर ये लिख रखा है कि भाई मेरे को SEO आता है, मैंने SEO किया हुआ है, Google Ads आता है, Facebook Ads आता है, तो मेरे को आप बताइए कि आपने SEO का या Google Ads का या Facebook Ads का कोई प्रोजेक्ट किया है क्या? तो देखिए चांसेस कम होते हैं क्योंकि एक बिगिनर है, अभी कोर्स करके आया तो उसने प्रोजेक्ट नहीं किए होते। तब हम उनसे पूछते हैं कि SEO में आपने क्या प्रैक्टिस करी, क्या आपने टास्क किए, क्या आपने कुछ चीज़ें जो करी हुई, ऑन पेज किया हुआ है, ऑफ पेज किया हुआ है, कोई आर्टिकल लिखा है, कोई कॉन्टेंट लिखा है, कोई आपने जो है कोई ऑडिट किया हुआ है, कोई रिपोर्ट्स बनाई हैं, कुछ चीज़ें जो भी आपने किया हो आप हमें बताएं और वो चीज़ क्यों करी है, कैसे करी है और उसका पर्पस क्या था और उससे आपने क्या सीखा, ये सारी चीज़ें आप हमको बताएं। तो वहाँ पर जो सामने वाला पर्सन है, जो इंटरव्यूई है, वो परेशान हो जाता है कि नहीं सर हमने कोर्स तो कर रखा है, हमको आता सब कुछ है, हमने सर्टिफाइड कोर्स कर रखा है, ये रहा मेरा सर्टिफिकेट, फला फला इंस्टीट्यूट से मैंने कोर्स कर रखा है, बट वहाँ पर ना हमें Website के ऊपर कुछ काम नहीं कराया गया था, हमें Website दी नहीं गई थी जिसके ऊपर हम SEO कर पाते। तो वहाँ पर क्लासेस होती जा रही थी, हमें समझ में सब कुछ आ रहा था, हमें आता सब कुछ, आप हमें मौका दोगे तो हम सारी चीज़ें कर लेंगे, लेकिन हमने अभी तक किया नहीं। तो हमारे दिमाग में क्या आता है कि आपको क्या चार महीने का जो आपने कोर्स किया था उस दौरान आपको मौका नहीं मिला, चार महीने का टाइम कम था क्या? आप ये एक्सक्यूज नहीं दे सकते कि भाई मैं Digital Marketing कोर्स करने गया था, मैं उसके प्रति सीरियस भी बहुत था, सामने हमने सीखा भी बहुत कुछ, लेकिन जब उसको अप्लाई करने का नंबर आया तो मैं सारी जिम्मेदारी जो है वो ट्रेनर के ऊपर या इंस्टीट्यूट के ऊपर छोड़ देता हूँ। ठीक है, उन्होंने नहीं कराया, हो सकता है कि उनकी तरफ से जो है ये चीज़ ठीक ना हो, उनको कराना चाहिए, थोड़ा हैंड होल्डिंग सपोर्ट भी कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाती है तो देना चाहिए। बट क्या आपकी तरफ से जिम्मेदारी नहीं बनती थी? क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती थी कि मैं भी एक डोमेन Hosting खरीद लूं? आपने चालीस हज़ार का कोर्स किया, बहुत सारे लोग तो पचास पचास हज़ार, सत्तर सत्तर हज़ार रुपए, सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ एक कोर्स के बहुत सारे लोग देते हैं, उसमें आप चार पाँच हज़ार रुपए और ज़्यादा डोमेन के ऊपर, Hosting के ऊपर, Website के ऊपर नहीं खर्च कर सकते थे? बिल्कुल आप कर सकते थे, राइट। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हमसे हमारे बैचेस में पढ़ते हैं, जब हम उनसे यही बात कहते हैं कि क्या आपके पास कोई Website है या आप Website बनाएंगे या आप Website बनवाएंगे, तो उनमें से बहुत सारे लोगों का ये रिस्पॉन्स आता है कि सर हमारे ना फैमिली में एक बिजनेस है, हमारे ना एक मित्र का ये बिजनेस है, मैं उससे बात करके कल आपको बताता हूँ सर, उसको अगर Website बनवानी होगी या लैंडिंग पेज बनवाना होगा या एक छोटी सी Website टाइप की बनानी होगी तो उसकी जो है एक मैं Website बनवा लूंगा, आप मेरे को रेफरेंस दे दीजिए, किसी से अगर बनवानी है मैं Website बनवा लूंगा, उसकी प्रोफेशनल तरीके से छोटी सी Website बनाऊंगा और मैं धीरे धीरे ना सर उसी के ऊपर प्रैक्टिस करूंगा ताकि मेरा पोर्टफोलियो भी बनता जाए। इन्हीं सब रीजंस की वजह से मैं कहता हूं कि Website जरूरी है। अगर आप Digital Marketing सीखने जा रहे हैं और आप ये सोच के बैठे हुए हैं कि विदाउट Website आप Digital Marketing सीख जाएंगे, नहीं होने वाला है। सामने से आपको Website मिल रही है तो ठीक है, नहीं मिल रही है और आपको बनाने में थोड़ा सा इंटरेस्ट है, Digital Marketing का आप ऐसा कोर्स कर रहे हैं जिसके अंदर वर्डप्रेस वगैरह का मॉड्यूल है, तो फिर आप खुद से थोड़ी बहुत Website बना लें। Website का मतलब यहाँ पर Website भी हो सकता है, लैंडिंग पेज भी हो सकता है, ब्लॉग भी हो सकता है, कोई वेब प्रेजेंस होना चाहिए आपके पास, कोई एक वेब पेज होना चाहिए आपके पास जिसके ऊपर आप काम करना शुरू करेंगे। तो जो सवाल से हमने शुरुआत करी थी कि क्या Website के बिना Digital Marketing सीखी जा सकती है, बहुत मुश्किल है, वरना वही हाल होगा कि आप सर्टिफिकेट तो आपके पास होगा। बिगिनर से बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट की एक्सपेक्टेशन होती नहीं है, हम लोगों को भी नहीं होती, बट हम सीरियसनेस तो चेक करते हैं ना उसकी कि आप चार महीने में पांच महीने में इतने भी सीरियस नहीं हुए कि आपको लगा नहीं कि हमारे पास एक Website होनी चाहिए, मुझे खुद एक Website जो है वो रखनी चाहिए अपने पास, क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ों की प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको SEO में किसी आर्टिकल को ऑप्टिमाइज करना सीखना भी है, उसकी प्रैक्टिस भी करनी है, शुरुआत में तो आप सब गलत ही करोगे ना, एकदम से तो सारी चीज़ें ठीक कर नहीं लोगे। जो बिल्कुल बिगिनर है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, तो आप सारी चीज़ें तो ठीक कर नहीं लोगे, तो गलत करोगे तो आपको कोई प्रोजेक्ट भी तो नहीं देगा स्टार्टिंग में कि आप ये सोचो कि कोई आपको बहुत ही जबरदस्त प्रोजेक्ट दे दे, लाइव प्रोजेक्ट, और आपको उसके ऊपर खेलने को दे दे कि आप उसके ऊपर काम करो, कोई नहीं देगा, है ना। तो आपको अपने इस टाइप से सोर्सेज जो है शुरुआत में बनाने पड़ेंगे, मेहनत करने के पॉइंट ऑफ व्यू। धीरे धीरे उसके जब आप मेहनत करेंगे, फिर अपने ट्रेनर से, जहां भी आप कोर्सेज वगैरह कर रहे हैं, वो अपने ट्रेनर से पूछेंगे मैंने ये किया, इसमें बताइए सर क्या गलती है, या मैंने ये चीज़ करी इसमें प्रॉब्लम आई। ट्रेनर ने एक तरफ से कहानी आपको सुना दी, आपको बता दिया, आपको सिखा दिया कि ये चीज़ें होती, आपने जब तक उसको अपने हाथ से किया नहीं तब तक नहीं होगा। अब वो करने के लिए Website भले आपको ट्रेनर प्रोवाइड करे, भले आपको आपको कोई रिलेटिव प्रोवाइड करे, आप खुद से जो है वो Website बनाए, वो कुछ भी हो सकता है। Website आपके पास होनी चाहिए, उसके पीछे जो रीजंस हैं वो कुछ भी हो सकता है। तो Website का होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी पर्सन जो बिल्कुल बिगिनर है वो इस वीडियो को देख रहा है और उसने अभी रिसेंटली Digital Marketing का कोर्स वगैरह स्टार्ट किया है, कहीं से भी सीखना शुरू किया है, तो कोशिश करे वो एक Website का, जिसको हम बोलते हैं ना जुगाड़ करना, एक Website का जुगाड़ कर ले। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक बेसिक सी Website होगी ना, तो कितनी चीजों को आप परफेक्शन लेवल पर सीख सकते हैं। अगर आपके पास एक बेसिक सी Website होगी और उसके बेसिस पे बड़ा लंबा चौड़ा पोर्टफोलियो अपना तैयार कर सकते हैं। पोर्टफोलियो कहें या डॉक्यूमेंटेशन कहें, जिसको आप इंटरव्यूअर के सामने रख सकते हैं कि सर मैंने ये काम किया। मैं समझता हूं, मतलब जब मैं इंटरव्यू लेता हूं मुझे पता होता है कि भाई ये बिगिनर है, इसने पांच महीने का कोर्स किया है, इससे मैं कैसे प्रोजेक्ट एक्सपेक्ट कर लूं। तो बहुत सारे लोग समझते हैं, है ना, इस चीज को। तो ये सारी चीजें अगर आप कर के जाएंगे इंटरव्यू के अंदर, तो आपको समझेगा कि आपके अंदर विलिंगनेस टू लर्न है। ठीक है, ऐसा नहीं कि बस आप ये सोच के बैठे थे कि भाई कोर्स करेंगे और जॉब लग जाएगी। अगर आप ये सोच के बैठे तो मुश्किल है, आपको ना इसमें से खुद से बहुत सारी चीजों में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। यही Digital Marketing की डिमांड। साथ ही साथ जो लोग अपनी कुछ रिसोर्सेस के थ्रू या यूट्यूब के थ्रू या ब्लॉग्स के थ्रू जो है वो Digital Marketing सीखना चाहते हैं, उनको भी मैं बताऊंगा किस तरीके से वो Digital Marketing सीख सकते हैं। एक बड़ी मजेदार चीज कि अगर इस वीडियो के ऊपर तीन हज़ार से ज़्यादा लाइक्स आ जाते हैं ना, तो मैं खुद से ना एक सीरीज बना दूंगा, एक डिफरेंट प्लेलिस्ट बना दूंगा जिसके अंदर प्रैक्टिकल लेवल पर जीरो से किस तरीके से आप एक बेसिक सा ब्लॉग या बेसिक सी Website बना सकते हैं प्रैक्टिस करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो भी मैं आपको वर्डप्रेस के ऊपर बता दूंगा। मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा उसके अंदर वीडियोस लगेंगे, दस पंद्रह वीडियोस में आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा। तो उससे खुद बनाना चाहना तो खुद बना लेना, बट कम से कम इस वीडियो को थोड़ा सा प्यार देने की जरूरत है इस चीज़ के लिए, लाइक वगैरह करिएगा। मैं बिल्कुल जो है उसकी तैयारी में लग जाऊंगा और आप लोगों के लिए वो वाली भी प्लेलिस्ट, इतनी सारी हम लोग प्लेलिस्ट लेकर आते हैं, वो भी एक प्लेलिस्ट लेकर आ जाएंगे। लेकिन करना तो आपको पड़ेगा। आप सोचो कि कोई बिल्कुल हैंड होल्ड करके चीजें करवाए, वो नहीं है। अगर आपने जिम्मेदारी उठाई है कि Digital Marketing आपको सीखना है तो कुछ चीजों में आपको पहल करनी पड़ेगी, राइट। कुछ चीजें देख लेते हैं जो मैंने यहां पर मेंशन करी हुई है कि इंटरव्यू क्रैक करने के लिए your website will act as a project for absolute beginners, यही आपको भीड़ से अलग कर देगा। नेक्स्ट इज किन किन चीजों को आप सीख सकते हैं अगर आपके पास Website होगी, राइट। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने खुद से लैंडिंग पेज बनाना सीखा हुआ है एलिमेंटर के ऊपर, बेसिक बेसिक टाइप के जो लैंडिंग पेजेस बनाने सीखे हुए हैं, उसकी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। डोमेन Hosting और इन सब चीजों की आपकी अगर आपको समझ होगी तो बहुत सारे जो लैंडिंग पेज बिल्डर्स होते हैं ना, जो बहुत सारे different different landing pages builders होते हैं, या फनल जो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फनल बिल्डर्स होते हैं, ये भी आजकल के टाइम में मार्केट में अवेलेबल है। उनके ऊपर भी जाकर आप लैंडिंग पेजेस वगैरह बना सकते हैं, काम चलाओ, आपका काम चल सकता है। और Website बनाने के लिए आपको डोमेन Hosting, सर्वर्स, इन सब की जो नॉलेज है वो लगती है, तो इनमें भी आपको जो है थोड़ी सी मास्टरी हो जाएगी अगर आप Website खुद से बनाने की तरफ जाते हैं, या अगर आप Website एक ओन भी करते हैं ना, तब भी बार-बार उसके सी पैनल में जाएंगे, ठीक है, उसके जो है वो डोमेन लेवल पर कुछ चेंजेस करेंगे, Hosting लेवल पर जाएंगे, कुछ चेंजेस करेंगे, तो बड़ी सारी चीजों की आपको प्रैक्टिस हो जाती है। वर्डप्रेस पे अगर आपने Website बनाकर रखी हुई है तो वर्डप्रेस के बैकएंड की आपको समझ में हो जाती है कि अपीयरेंस क्या है, थीम्स किस तरीके से चेंज होती हैं। तो अगर आप कहीं नौकरी करने भी जाएंगे, जॉब के लिए अप्लाई करेंगे, तो आप जब अपना कॉन्फिडेंस दिखाएंगे कि भाई मेरे पास देखिए वर्डप्रेस की Website है, मैंने ये चीज करी, तो सामने वाले को भी लगता है कि इसके पास वर्डप्रेस की Website है, ये ये सारी चीजें तो कर ही सकता है, राइट। ऑन पेज की प्रॉपर प्रैक्टिस हो सकती है, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस हो सकती है। ऑफ पेज की प्रॉपर प्रैक्टिस हो सकती है। टेक्निकल SEO का एक एक इंप्लीमेंटेशन आपकी Website के ऊपर हो सकता है। तो SEO में हंड्रेड परसेंट आपकी प्रैक्टिस हो सकती है, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस, ठीक है, अगर आपके पास एक Website है तो। प्रैक्टिस किसकी हो सकती है? ट्रैकिंग की। Website नहीं होगी तो ट्रैकिंग की कैसे प्रैक्टिस करेंगे? अगर आपको Facebook पिक्सल लगाना है, भाई Facebook के ऊपर अकाउंट तो फ्री बन जाएगा, पिक्सल फ्री में मिल जाएगा आपको। अगर उसकी प्रैक्टिस करनी है तो कैसे करेंगे जब तक Website नहीं होगा कि मेरे टैग सही से फायर हो रहा है या नहीं हो रहा है। जीटीएम की प्रैक्टिस करनी है तो कैसे करेंगे? ई कॉमर्स की डेटा लेयर पॉपुलेट करनी है तो कैसे करेंगे? ई कॉमर्स की ट्रैकिंग सेटअप करनी है कैसे करेंगे? इनहांस्ड ई कॉमर्स कैसे सेटअप करेंगे? जीटीएम के थ्रू जो और बहुत सारे एडवांस ट्रैकिंग होती है उसको कैसे करेंगे? GA4 में इवेंट्स कैसे सेटअप करेंगे? ये सारी चीजें कैसे होंगी अगर आपके पास Website नहीं है तो, ठीक है। तो ये जरूरी है कि एक Website जो है वो बनाकर रखें। सर्वर साइड ट्रैकिंग आज के टाइम में बहुत ज्यादा डिमांड में है ये चीज, सर्वर साइड ट्रैकिंग। तो सर्वर साइड ट्रैकिंग की जो प्रैक्टिस है वो आप कैसे करेंगे, राइट। अगर आपके पास Website होगी, कोई आपके पास आता है बोलता है ठीक है सर मैं ना एक ऐड जो है वो टेस्ट करना चाह रहा हूँ, राइट। तो आप अपनी Website पे ही सब डोमेन बनाकर ही लैंडिंग पेज बना सकते हैं, थोड़े से ऐड चला सकते हैं। आपके कोई नोन होगा जो लेट्स से रियल एस्टेट का ब्रोकर है, तो आप अपनी Website के ऊपर अगर आपका डोमेन उस तरीके का है तो राइट, अपनी Website के ऊपर आपने एक लैंडिंग पेज बनाया सब डोमेन के ऊपर और छोटे से एड्स जो है वो रन किए आपने, थोड़े से एड्स हजार रुपए के, पंद्रह सौ रुपए के, दो हजार रुपए के बजट के एड्स रन किए, छोटे से लोकल सिटी में एड्स रन किए, कुछ दस बीस पंद्रह जो भी लीड्स आई, कुछ तो है आपके पास डैशबोर्ड के ऊपर, कुछ तो काम किया आपने। वरना वही जवाब कि सर मैंने सर्टिफिकेट तो दस ले रखे। इंस्टीट्यूट में जब आप कोर्स करेंगे आपको एक तो इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, एक आपको गूगल का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, एक आपको हबस्पॉट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, पाँच दस आप यूडेमी के सर्टिफिकेट ले लेंगे, ठीक है, गूगल का गैरेज सर्टिफिकेट ले लेंगे, और भी बहुत सारे सर्टिफिकेट्स हैं जिनको आप छोटे-छोटे जो कोर्सेज हैं ऑनलाइन करेंगे तो, तो सर्टिफिकेट्स आपके पास इतने सारे हो जाएंगे। लेकिन जो मेन दिखाने की चीज़ है कि मैंने ये काम किया वो बिल्कुल जीरो है। किस चीज पे बस रुके हुए हैं कि बस कोई मौका दे दे अपना बहुत जबरदस्त प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने के लिए और मैं तीर मार दूंगा। लेकिन उस प्रोजेक्ट को लेने के लिए जो बेसिक चीजों की जरूरत है, चढ़ोगे तो स्टेप बाय स्टेप ही ना। तो आपने अपनी तरफ से क्या किया? भाई मैं तो प्रोजेक्ट दे दूंगा, दूसरा पर्सन दे देगा, सब दे देंगे आपको प्रोजेक्ट। आपने कुछ किया अपनी तरफ से सीखने के दौरान, वो चीजें कहाँ हैं? तो वो गायब है क्योंकि Website नहीं थी। तो ये जरूरी है कि आप उस चीज का थोड़ा सा ध्यान दें, ठीक है। थोड़ा सा अगर ठीक ठाक Website जो है बनाने लगेंगे तो Freelancing के लिए अपने ही Freelancing पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी एक छोटी मोटी Website बन जाएगी, पोर्टफोलियो Website बन जाएगी आपकी, राइट। ऑटोमेशन रिलेटेड बहुत सारी चीजों की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जैसे जो आपका कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन है या डब्ल्यू पी फॉर्म है, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स है, ग्रेविटी फॉर्म्स है, उनको गूगल शीट के अंदर किस तरीके से वहां से डेटा आप लेकर आते हैं, इंटीग्रेशन पैबली वगैरह के थ्रू किस तरीके से करते हैं, ये सारी चीजें आप सीख आ, सकते हैं। बट इसके ऊपर तो मैंने भी वीडियोस बना रखे हैं, बीस तीस वीडियोस जो है वो पैबली ऑटोमेशन के ऊपर बने हुए, मैं दिखा भी दूंगा आपको, प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर लीजिएगा, हाँ भी आपको दिखा दिया जाएगा कि उसके ऊपर प्रॉपर कोर्सेज बने हुए हैं, इंडिविजुअल वीडियो भी बना हुआ है। बट Website नहीं होगी तो सब कैसे प्रैक्टिस करोगे? मतलब मेरे चैनल के ऊपर भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट कॉन्टेंट ऐसा है जिसमें जब तक आपके पास Website नहीं होगी आप प्रैक्टिस ही नहीं कर पाएंगे, राइट। ईमेल मार्केटिंग के इंटीग्रेशन आपको करने, टूल्स के इंटीग्रेशन करने, पेमेंट गेटवेज वगैरह डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो पेमेंट गेटवेज होते हैं, अगर उनके लिए आपको अप्लाई भी करना है ना, तो अगर आपके पास Website नहीं होगी तो आप अप्लाई भी नहीं कर पाओगे। अगर आपको Facebook का आपका जो एड्स अकाउंट है उसको, या Facebook का जो आपके पास बिजनेस मैनेजर है उसको अगर आपको वेरीफाई करवाना है तो उसको भी वेरीफाई करवाने के लिए डोमेन की जरूरत होती है, यानी Website की जरूरत होती है। अगर Website नहीं होगी तो वो भी वेरीफाई नहीं होगा। तो ये सारी छोटी छोटी चीजें, राइट। उसके अलावा मैंने आपको क्या बताया कि आपके पास इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी फ्री रिसोर्सेस हैं जिनकी मदद से आप Digital Marketing बहुत हद तक सीख सकते हैं। बट अगेन उसके लिए देखिए वो रिसोर्सेज तो अवेलेबल हैं, बट उन रिसोर्सेज के साथ आपको ना बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, साथ में लगना पड़ेगा, तब वो चीज होगी। और वो कैसे होगी? जब आप Website वगैरह का थोड़ा सा इनिशिएटिव लेंगे। कौन कौन से कोर्सेज हैं भाई? Fundamental of digital marketing from Google है, गूगल का स्किल शॉप के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज है, कोर्सेरा के कोर्सेज हैं, यूडेमी के Free Courses हैं। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं यहाँ पर, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज, उन सबके सर्टिफिकेट्स भी मिल जाएंगे आपको, जो मैंने आपको बताया। उसके अलावा चैनल्स है, जैसे मेरा ही चैनल और भी जिसके भी चैनल आपको पसंद आते हैं, आप जाइए देखिए, बट इंप्लीमेंट करना शुरू करिए, राइट। सर्च इंजन जर्नल, अगर मैं ब्लॉग्स की बात करूं, ब्लॉग्स की बात करूं या वेब कंटेंट की बात करूं, तो आप देखोगे सर्च इंजन जर्नल एक ब्लॉग है जहां से बहुत कुछ सीख सकते हैं आप। सर्च इंजन लैंड है, वहां पे जाकर सीख सकते हैं। गूगल सर्च सेंट्रल मतलब SEO की बाइबल है, SEO यहीं शुरू है और यहीं खत्म है, आपको इधर उधर जाने की जरूरत ही नहीं। बट इंप्लीमेंट कहाँ करोगे भाई साहब? इंप्लीमेंट करने के लिए Website तो चाहिए। एचआरएफ का ब्लॉग है, बहुत सारे ब्लॉग हैं, एसईएम रश के ब्लॉग हैं, जितने टूल्स हैं ना सबके अपने अपने ब्लॉग्स होते हैं। एसईएम रश का ब्लॉग है, इन सब पे अगर आप देखेंगे तो कंप्लीट कंप्लीट SEO की गाइड्स पड़ी हुई हैं, उनको पढ़िए, Website बनाइए, धीरे धीरे इंप्लीमेंट करना शुरू करिए। अगर कहीं इंस्टीट्यूट्स वगैरह में पढ़ रहे हैं तो वहां से एक टाइप से गाइडेंस, मेंटरशिप, आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे, उधर से सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इंटरव्यू देने जाइए, हाई प्रोबेबिलिटी है कि आप इंटरव्यू क्रैक कर लेंगे, हाई प्रोबेबिलिटी है, राइट। तो ये सही तरीका है। इसके बाद जैसे बताया हबस्पॉट, एसईएम रश, मॉज, इन सब के ब्लॉग्स हैं और इनके सर्टिफिकेशन जो कोर्सेज हैं वो भी हैं। अगर आप अभी जैसे आज ये वीडियो देख रहे हैं और अभी अगर आप Hosting और डोमेन लेना चाहते हैं ले सकते हैं, क्योंकि ये वाला जो टाइम है ये ब्लैक फ्राइडे का टाइम है जब मैं इस वीडियो को रिलीज कर रहा हूं। अभी आप डेट्स वगैरह देख लीजिएगा कब तक ये सेल है। तो Hostinger के ऊपर आप जाकर Hosting और डोमेन जो है वो लेकर रख सकते हैं और धीरे-धीरे जब मैं ही आगे जो प्लेलिस्ट लॉन्च करूंगा तो वहां पर भी जाकर उसके ऊपर अगर आप प्रैक्टिस करना चाहें तो वहां पर भी जाकर आप उसके ऊपर जो प्रैक्टिस है वो कर सकते हैं। बट क्योंकि ये ब्लैक फ्राइडे वाला टाइम जो है वो चल रहा है तो इस दौरान अगर आप खरीदना चाहें डोमेन Hosting तो वो भी खरीद सकते हैं। तो मैं आपको तरीका बता दे रहा हूं, जैसे अगर आप जाएंगे यहां पर तो यहां पर आपको जाना है एंड Hostinger स्लैश UMAR आपको टाइप करना है, फाइन, Hostinger स्लैश UMAR आपको टाइप करना है और यहां पर आप देख सकते हो अप टू 80% ऑफ है वेब Hosting का ब्लैक फ्राइडे के पॉइंट ऑफ व्यू से। और आप यहाँ, यहाँ पर जाकर क्लेम डील करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आपको पैकेजेस दिख रहे हैं। देखिए सिंगल Website का तो मैं कभी रिकमेंड नहीं करता हूँ, ठीक है, ये नहीं है आपके लिए। आपको क्या करना है, आपको ये वाला जो प्लान है बिजनेस वाला प्लान, ये आपको बाई करना है, ठीक है। अब वो बात अलग है कि इसमें आप 12 मंथ्स बाई करना चाहें, 24 मंथ्स बाई करना चाहें या 48 मंथ्स का बाई करना चाहें, that is a different thing. But starting में आपको इस टाइप से जो प्लान है देख रहे हैं आप, 100 Website आप होस्ट कर सकते हैं। तो मान लिया आप Digital Marketing का कोर्स कर रहे हैं या Digital Marketing सीख रहे हैं, उसके बाद आपको कोई छोटा सा एक काम मिल जाता है, ठीक है, तो आप अपनी ही Hosting पे अगर होस्ट करना चाहें तो एक और Website होस्ट कर सकते हैं। एक आपने ब्लॉग की Website बनाई, एक आपने लैंडिंग पेज की Website बनाई, तो मल्टीपल वेबसाइट्स अगर आपको होस्ट करनी है तो उस तैयारी के साथ आप Hosting लीजिए, ठीक है। अगर आप इस फील्ड के अंदर हैं तो, अगर इस फील्ड के अंदर नहीं है तो फिर तो कोई भी ऑप्शन हो सकता है, बट अगर आप इस फील्ड के अंदर हैं थोड़ा सा जो है वो ठीक ठाक Hosting लें और थोड़े लंबे टाइम के लिए Hosting लें। ज्यादा टाइम के लिए मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आपको इसी फील्ड के अंदर जो है वो रहना है। मिनिमम 12 मंथ्स का तो आपको लेना ही चाहिए। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि इसके साथ आपको ना एक फ्री जो है वो डोमेन भी मिल जाता है, फाइन। और भी आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो फीचर्स हैं वो अवेलेबल हैं। आप चाहेंगे तो बिजनेस वाला भी ले लें, आप चाहें तो प्रीमियम भी ले लें, बट मैं रिकमेंड करूंगा क्योंकि अगर आप Digital Marketing सीख रहे हैं तो बिजनेस वाला ही लीजिए, राइट। और यहाँ से जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे ऐड टू कार्ट करना है, मैं पूरी प्रोसेस भी आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं, किस तरीके से हम वर्डप्रेस के बैकएंड तक पहुंच सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आपको दिखा दूंगा। उसके बाद जब मैं प्लेलिस्ट बनाऊंगा तो आप प्रैक्टिस भी साथ ही साथ कुछ ना कुछ कर सकते हैं। Now coming back over here, जैसे अगर आप ट्वेल्व मंथ्स का प्लान जो है वो ले रहे हैं तो इसकी जो कॉस्ट है ये आ रही है, राइट। इसकी जो कॉस्ट आ रही है वो फोर डबल सिक्स एट आ रही है, फाइन। और यहाँ पर अगर मैं कूपन कोड लगाता हूँ, ये टैक्सेस वगैरह है, जैसे कूपन कोड जो आपको यूज करना है Umar U M A R use करना है, आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एडिशनल जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा। देख रहे हैं यहाँ पर आपको एक एडिशनल जो है वो डिस्काउंट मिल गया। तो अभी क्योंकि ब्लैक फ्राइडे सेल चल रही है तो जो भी अभी हमारे नॉर्मल कूपन के डिस्काउंट्स होते हैं उनसे एडिशनल डिस्काउंट्स भी आपको यहाँ पर ही जो Hostinger है उसमें ही मिल रहे हैं। अगर आप ये वाला भी प्लान लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं। जैसे मैं बैक करता हूँ, यहाँ पर प्रीमियम लेना चाहें, बिल्कुल बिगिनर है और प्रीमियम लेना चाह रहे हैं तो प्रीमियम भी आप ले सकते हैं, again depending on your requirement. जैसे यहाँ पर आप ट्वेल्व मंथ्स का प्लान लेंगे तो अभी अगर आप देखें तो प्राइसिंग आपको डबल थ्री एट फोर दिख रही है। अगर आप कूपन कोड यहाँ पर Umar यूज करेंगे तो ये प्राइसिंग अगर आप देखेंगे यहाँ पर, अभी तो ये देख रहे हैं आप थ्री थाउजेंड रुपीज की केवल ये Hosting हो गई, और ये वाला जो टाइम है ये ट्वेल्व मंथ्स का टाइम है और इसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारी चीजें जो है वो दिख रही हैं। उसके बाद इसको बाई करने के लिए there are different method जिनके थ्रू आप बाई कर सकते हैं, बट उसके लिए आपका Hostinger के ऊपर अकाउंट जो है वो होना जरूरी है। तो मैं क्या करता हूं, मेरा ऑलरेडी इसके ऊपर अकाउंट है तो मैं गूगल से लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो परचेज है उसको कंप्लीट करने के बाद जो विंडो ओपन होती है वहां से मैं स्टार्ट करता हूं एक बार के लिए, राइट। आपको सिंपली गूगल से लॉगिन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर जो परचेज है वो कर लेनी है। जैसे अगर मैं दिखा भी दूं आपको, आप गूगल के ऊपर क्लिक करें और ये जो भी मेरी आईडी यहाँ पर लॉगिन होगी उससे ये जो हमारा Hostinger अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। गूगल से ही हम लोग लॉगिन कर रहे हैं, आप चाहें तो सेपरेट भी आप क्रिएट कर सकते हैं अपना अकाउंट, बट हमने गूगल से कर दिया। Now I will make the payment. Payment करने के बाद फिर हम लोग आगे की प्रोसेस जो है वो करेंगे।
A few moments later.
So once you will make your payment, आपको ये वाला जो डैशबोर्ड है ये ओपन होकर दिख जाएगा। तो आपकी वेब Hosting यहाँ पर है और आप अपना फ्री जो डोमेन है वो यहाँ से क्लेम कर सकते हो। मैं इसको सेटअप करूंगा, जो हमारी Hosting है, राइट, स्टार्ट नाउ हमें करना है। I am creating it for myself, right, perfect है। I am building it myself, इसको मैं कर दूंगा। और हम लोग एक ब्लॉग जो है वो सेटअप करने जा रहे हैं। वी आर अ बिगिनर, इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। आप चाहो तो इस सब चीजों को स्किप भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है क्रिएट अ न्यू Website करना है, माइग्रेशन हमें नहीं करना है क्योंकि हम बिल्कुल शुरुआत कर रहे हैं, तो हम जो है वो नई Website क्रिएट करेंगे और प्लेटफॉर्म हमारा वर्डप्रेस रहेगा। ध्यान रखिएगा, Hostinger बिल्डर अगर आप नहीं यूज करना चाह रहे हैं, वर्डप्रेस को यूज करना चाह रहे हैं, तो आप वर्डप्रेस को सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से, एंड then select WordPress आप कर लेंगे। एंड then यहाँ पर आपको जो आपका एडमिन पासवर्ड है वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो मैं एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, एंड then आपको यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। फाइन, अभी मुझे कोई प्लगइन नहीं यूज करनी है, एक बार मेरा वर्डप्रेस सेटअप हो जाएगा तो वर्डप्रेस के अंदर जो प्लगइन्स का इस्तेमाल होता है वो मैं बाद में भी कर सकता हूँ, अभी मुझे नहीं करनी है, राइट। तो स्किप मैं कर दूंगा इस चीज को।
Fine, and then we will not select the template also, but हमें फ्री डोमेन जो है हमारा वो हम यहाँ से क्लेम करेंगे। फाइन, सो मैं सेलेक्ट करता हूँ और जो भी डोमेन आपने सोचा है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ कि मैंने क्या डोमेन जो है वो सोचा हुआ है। आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको डॉट कॉम लेना है, ये क्या लेना है, और आप अपना डोमेन जो है वो यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं।
One eternity later.
सो डोमेन मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर, राइट। सो हमने डोमेन जो है वो सेलेक्ट किया है learn from marketers dot com, right. तो किस तरीके से आपको इसको रजिस्टर करना है, आपको इसको एज अ इंडिविजुअल रजिस्टर करना है, एज अ कंपनी रजिस्टर करना है, दैट यू कैन सेलेक्ट. मैं नेक्स्ट स्टेप पे आता हूँ, राइट, और मैं इसमें सारी चीज़ें भर देता हूँ एक बार के लिए। So after filling the information हमें फिनिश रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। Now will click on finish setup and it is just installing setting up things. Domain registration के टाइम हो सकता है कोई वेरिफिकेशन का आपका रिस्पेक्टिव ईमेल के ऊपर मेल भी आए, तो उसको वेरीफाई कर लीजिएगा आप। सो सेटअप के बाद आप ये वाला इंटरफेस देखेंगे। नाउ अगर आप एडिट योर website के ऊपर क्लिक करेंगे तो सीधे जो है वो आपका जो वर्डप्रेस का बैकएंड होता है ना वो ओपन हो जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, इस टाइप से अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर तो आपका वर्डप्रेस का जो बैकएंड है वो ओपन हो जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आ जाएं आप, आपका जो डोमेन था आप सीधे डब्ल्यू पी एडमिन यहाँ पर टाइप करें। यहाँ पर डोमेन के साथ आपको डब्ल्यू पी एडमिन टाइप करना है और अगर आप यहाँ से लॉग आउट कर जाएंगे तो जो आपने स्टार्टिंग में ना पासवर्ड वहां पर रखा हुआ था उसको आपको यहाँ पर मेंशन करना है। यूजर नेम और पासवर्ड आपको वही वाला जो है वो मेंशन करना है यहाँ पर। तो मैं एक बार के लिए इसको सेलेक्ट कर, सो नाउ पासवर्ड डालने के बाद आप लॉग इन करेंगे, सो सीधे आप अपने बैकएंड में जो है वो आ जाएंगे। सो अगर हम अभी के टाइम पे website के ऊपर जाएं तो कुछ हमें इस टाइप की जो website है वो दिखाई दे रही है, बट हमें इसमें बहुत सारे कस्टमाइजेशंस वगैरह करने हैं और शुरुआत जो है वो करनी है। तो ऑल्सो आपको कंप्लीट समझ में आ गया कि इस तरीके से जो वर्डप्रेस का डैशबोर्ड है वो आपको सेटअप कर लेना है। इसके बाद बहुत सारी चीजें होती है, जैसे थीम्स होती हैं, प्लगइन्स होती हैं, उनको आप जो है वो यूज करते हैं, अपनी वर्डप्रेस की website को तैयार करते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि एक एक चीज का मैं ट्यूटोरियल लेकर आ जाऊंगा अगर इस वीडियो के ऊपर तीन हज़ार लाइक्स आते हैं। इन द मीनवाइल अगर आपको खरीद के रखना है आप इस तरीके से इसको खरीद के रख सकते हैं। मैंने आपको बताया, लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कूपन कोड आपको UMAR यूज करना है, इस तरीके से आप इसको खरीद सकते हैं। तो आई बिलीव बहुत सारी चीजें आपने इस पर्टिकुलर वीडियो से सीखी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.